दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि Facebook पेज पर कोई भी आप वीडियो अपलोड करते हैं तो उस पर thumbnail आप कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए आपको हम बताते हैं कि किस प्रकार से आप कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो उस पर thumbnail लगा सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पर बहुत सारी वीडियो आपको यहाँ पर पड़ी हुई दिख रही होगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ वीडियो पर हमारे जो है thumbnail नहीं लगा हुआ है। उसी वीडियो पर हम आपको लाइव thumbnail लगा करके लगा करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको यहाँ पर लगाना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये वाली हमारी वीडियो है, इस पर भी thumbnail नहीं लगा हुआ है और हमारी ये वाली वीडियो इस पर भी thumbnail नहीं लगा हुआ है। तो चलिए अब आपको हम दिखाते हैं कि किस प्रकार से आप बहुत ही ईजिली thumbnail लगा सकते हैं, क्योंकि अगर आप यहाँ से ट्राई करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर thumbnail लगाने का कोई ऑप्शन नहीं आता है डायरेक्ट एप्लीकेशन से। तो इसके लिए आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको यहाँ से बैक हो लेना है और आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर कर दीजिएगा। तो आप यहाँ पर सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लीजिएगा। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद इस प्रकार से यहाँ पर आप आ जाएंगे। आपको यहाँ पर डायरेक्ट आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है डब्लू डब्लू डॉट, यहाँ पर देखना है Facebook studio dot कॉम, इस प्रकार से सर्च कर लेना है, या फिर आप पहले से लॉगिन होंगे तो अच्छी बात है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से मैं आपको डायरेक्ट लेकर के चलता हूँ Facebook पर, और Facebook पर आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने यहाँ पर चैनल के लोगों पर क्लिक करना है और इस प्रकार से यहाँ पर ये ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, थोड़ा सा मैं इसको जूम करता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर ये आपका ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप यहाँ पर जैसे नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा कि आपने जो वीडियो अपलोड की होगी यहाँ पर शो कर जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर ये शो करता है, ठीक है। आप थोड़ा सा इसका जूम कर, कम करता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर जो भी वीडियो पर आप thumbnail लगाना चाहते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि राइट साइड में आपको यहाँ पर एक चीज़ दिख रहा होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको राइट साइड में थ्री डॉट लाइन दिख रही होगी, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है एडिट पोस्ट का, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पर ये ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद आप यहाँ पर नीचे आते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर जो है ये आपकी वीडियो शो करेगी। अब आपको यहाँ पर एक पेंसिल का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं पेंसिल का ऑप्शन है और साथ में आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाता है वीडियो ऑप्शंस, आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे आप यहाँ पर टच करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा।
दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं आपको यहाँ पर बहुत ही ईजिली तरीका बता रहा हूँ, इससे आप आसानी से अपने किसी भी वीडियो के thumbnail लगा सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि साइड में जो है अब आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है वीडियो टाइटल। आप वीडियो टाइटल नहीं लगाए होंगे तो यहाँ पर शो कर जाएगा। साथ ही साथ आप यहाँ पर ऐड टैग टैग भी लगा सकते हैं। लेकिन आप यहाँ पर नीचे के साइड में जैसे आते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है चेंज thumbnail. आपको चेंज thumbnail पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है चूज सजेस्टेड, तो आपको इस पर नहीं करना है, आपको यहाँ पर नीचे वाले पे अपलोड इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं एक बार फिर से कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर बोला जाता है अपलोड इमेज, आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप आ जाएंगे। अब चलिए मैं यहाँ से डायरेक्ट लेकर के चलता हूँ अपनी गैलरी में और वहाँ से वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ब्राउजर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और जैसे आप यहाँ पर ब्राउजर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नीचे साइड में आपको लेफ्ट साइड में आपको थ्री डॉट लाइन दिख रही होगी, आपको इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आपकी गैलरी शो कर जाएगी। आप यहाँ से वो thumbnail ले लीजिएगा जिस thumbnail को आप यहाँ पर लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं ये वाला thumbnail लगाना चाहता हूँ, मैंने सेलेक्ट किया, आप यहाँ पर देख सकते हैं सेलेक्ट हो चुका है। अब सेलेक्ट होने के बाद आपको यहाँ पर नीचे जाना है। नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं सेव का ऑप्शन मिल जाता है, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से जो है आपका जो thumbnail होता है वो यहाँ पर ये सेट हो जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सेट हो चुका है। सेट होने के बाद आपको एक बार फिर से नीचे के साइड में आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। आप यहाँ पर सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे जो आपका thumbnail होगा वो सेट हो जाएगा और ये आपके वीडियो पर शो करने लगेगा। अब इससे आपकी वीडियो काफ़ी अच्छी लगने लगेगी, जिसको जो भी आपके वीडियो को देखेगा उसको पता चल जाएगा कि आपने किस टॉपिक पर वीडियो बना के रखी हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपको मैं थोड़ा सा जूम कम करता हूँ और मैं आपको दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो है यहाँ पर ये आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर ये सेट हो चुका है और यहाँ पर शो कर रहा है। तो इस प्रकार से आप अपने फेसबुक पेज की वीडियो पर thumbnail लगा सकते हैं। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में नए टॉपिक के साथ। थैंक यू एंड धन्यवाद।